Hello, मैं हुँ तौसीव और आप देख रहे हैं, Believe for You आज का ये वीडियो अनिमेशन के बारे में है और इस वीडियो के लिए मेरे पास बहुत सारे रिक्वेस्ट आए है किसी ने पूचा अनिमेशन वीडियो कैसे बनाते हैं तो किसी ने पूछा इसके लिए कौन सा software यूज करते हैं और ऐसे ही बहुत सारे सवाल किये गए मुझसे तो चलिए आज मैं आपको बताता हूँ animation के बारे में अगर आप अपने viewers का ध्यान, attention पूरी तरह अपने वीडियो पर करना चाहते हैं तो इसके लिए animation एक बहुत ही powerful की है practically अगर आप दो वीडियो बनाते हैं same topic पर एक में आपने animation यूज किया है और दूसरे में simple text और images same topic और content होने के बावजूद animation को लोग ज्यादा पसंद करेंगे तो चलिए हम लोग देखते हैं कि किस software या website के help से हम animation बना सकते हैं मैं आपको तीन software या website के बारे में बताऊंगा जिससे आप बहुत ही बहतरी beautiful animation बना सकते हैं और आप खुद decide कर सकते हैं कि इन तीनों में से आपके लिए बहतर कौन है नमबर थ्री पर है Powtoon तो चलिए Powtoon की website पर चलते हैं और देखते हैं कि वहाँ पर हम animation कैसे बनाएंगे www.powtoon.com create animated videos and presentation it's free and it's awesome ओके start now यहाँ पर आप sign up कर सकते हैं मैं simply यहाँ से facebook से sign up करूँगा यह कोई Powtoon के उपर tutorials नहीं हैं कि मैं आपको step by step बताऊंगा मैं आपको simply इसका features में आपको दिखाना चाहता हूँ कि इसमें क्या है और इसका interface में आपको दिखाना चाहता हूँ कि आपको decide करें कि यह आपके लिए useful है या नहीं तो simply मैं यहाँ पर start tour है न यहाँ पर मुझे बताया जाएगा कि कैसे कैसे project create करना है फिलार मैं इसे skip कर देता हूँ themes and templates आप यहाँ से choose कर सकते हैं बहुत सारे templates यहाँ पर already दिये हुए हैं या फिर आप blank choose कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर blank choose करूँगा यह है Powtoon का interface तो चलिए एक छोटा सा project इसमें बनाते हैं सबसे पहले आप scroll down करके नीचे आई है यहाँ से आप background choose कर सकते हैं मैं यहाँ से background मैंने choose किया और मैं इसमें पहले कुछ text include करता हूँ यहाँ से मैंने text include किया इसमे I love Billy अब इसे आप यहाँ से arrange कर सकते हैं जहाँ भी drag करके आप इसे डाल दें अब यहाँ पर कुछ features है left side में नीचे की तरफ यहाँ पर अगर देखें तो enter and exit यहाँ पर है कि यह जो text है वो कैसे आएगा और कैसे जाएगा इस project page पे वो कैसे आएगा और कैसे जाएगा तो enter effect में अगर हम लोग जाते हैं तो यहाँ पर देखिए उपर से नीचे की तरफ up, down, right, left मतलब अगर right की तरफ करते हैं तो यह right की तरफ से आएगा बीच में and right कर दिया मैंने और वैसे ही exit में मैंने कर दिया यह left की तरफ जाएगा अब अगर इसे हम slide करके देखें तो आप एक effect देखेंगे यह यहाँ से आया और यह center में है और यह यहाँ से चला गया अब इसमें हम लोग कुछ characters include करते हैं characters मैंने यहाँ से animation character चूज किया इससे अपने हिसाब से arrange कीजिए, resize कीजिए उसके बाद यहाँ से and यहाँ timeline में आप देख सकते हैं, timeline में अब देखिए हो यहाँ पर यहाँ पर जो अभी है 9 seconds तक यह हमारा text include रहेगा वैसे ही अगर pop-up है तो pop-up हमारा last में आएगा and यह जो musician है हमारे यहाँ पर यह इसे मैं कर देता हूँ कि यह 2 seconds के बाद यहाँ पर आ जाएंगे और last तक रहेंगे 10 seconds तक और यह हमारा heart है यह आएगा 6 seconds पर and यह full 10 seconds तक रहेगा अब यहाँ पर यह से अगर हम slide करके देखें तो देखिए text आया and यह musicians आप आया तो इस तरीके से आप यहाँ से slide create कर सकते हैं आपको कुछ import करना है तो यहाँ पर images import कर सकते हैं एक नया page include कर सकते हैं यहाँ पर और भी बहुत सारे characters बहुत सारी चीज़े हैं यहाँ पर वैसे ही यहाँ पर image holders है अगर आपको किसी holder के अंदर image डालना है तो आप वो डाल सकते हैं for example यहाँ से मैं कुछ यहाँ पर upload करता हूँ upload and मैंने यह select किया and यह से मैंने select किया and insert image तो यह देखे इस computer के अंदर यह image insert हो गया है तो यह था basic editing आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे features हैं बहुत ज़ादा character यहाँ पर available नहीं है बहुत सारी चीज़े नहीं हैं यहाँ पर but अगर आप basics अगर आप चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं finally जब आपका project ready हो जाया तो आप यहाँ से preview करके देख सकते हैं कि आपका project कैसा दिखेगा and जब finally आप project create कर लेते हैं तो आप यहाँ से export कर सकते हैं आप सिर्फ इसे ही YouTube पर upload कर सकते हैं क्योंकि यह जो आपका है free account है यहाँ पर अगर आप premium account लेते हैं तो आपको कुछ extra features मिलेंगे यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप free या trial account यूज़ करते हैं तो आप इससे बने project का commercial यूज़ नहीं कर सकते हैं आप इससे YouTube पर monetize नहीं कर सकते हैं इससे earning नहीं कर सकते हैं अगर आप इसका commercial यूज़ करना चाहते हैं तो आपको paid या pro plan लेना होगा तो शलिए premium account की बात अगर हम लोग कर रहे हैं तो इसके price list को हम देख लेते हैं इसका सबसे कम का जो plan है वो $0 का plan है जिसमें बहुत सारा limitations है कि आप watermark remove नहीं कर सकते हैं कोई किसी तरह की privacy नहीं रहेगी आपको support नहीं मिलेगा तो इसका सबसे पहला plan जो है अगर आप annually लेते हैं तो आपको $19 per month pay करने पड़ेंगे या फिर अगर आप monthly लेते हैं जो pro plan है तो आपको $59 per month pay करने पड़ेंगे जिसमें सारे features available हैं आप HD download कर सकते हैं आपको 20 music tunes मिलेंगे उसी तरीके से 18 a style मिलेंगे up to 15 minutes तक pro में आप 15 minutes तक के ही video only बना सकते हैं उसी तरीके से अगर यहाँ पर business है तो business में अगर आप annually pay करते हैं तो $59 per month अगर आप इस plan को business plan को आप monthly के हिसाब से use करते हैं तो $127 per month आपको pay करने पड़ेंगे इसमें कुछ extra features include हो जाते हैं तो आप अपने हिसाब से decide कर सकते हैं कि कौन सा plan आपके लिए बहतर है तो चलिए ये था पावटून के बारे में अब हम लोग चलते हैं next software की ओर जिससे हम whiteboard animation बना सकते हैं नामबर 2 पर है video subscribe अगर आपको इस catching पसंद है तो ये software आपका favorite software होगा तो चलिए video subscribe के website पे चलते हैं तो simply link बार में type कीजी www.videoscribe.co और enterpress कीजीए ये है video subscribe का website आप यहां से 7 days के लिए trial ले सकते हैं तो simply आप यहां पे email address enter कीजीए और sign up कीजीए उसके बाद आप इसे download कर सकते हैं तो मैंने already download किया हुआ है मैं आपको उसका interface दिखाता हूँ ये है sparkol, video subscribe और पहले आपको login करने परेंगे जिससे आपने sign up किया था अगर आप trial use कर रहे हैं तो आपको internet connection की जरुवत होगी इस software को use करने के लिए तब ही आप login कर पाएंगे login यहां पर how to video है तो मैं इसे cut कर देता हूँ तो मैं यहां से simply create new project में जाता हूँ और यह है इसका editing interface मैं यहां से कुछ इसमें image import करता हूँ यह देखे इसकी पूरी library यहां से open हो गई मैं यहां से people's में जाता हूँ और यहां से मैं को character select करता हूँ और example यह character मैंने select किया इसे आप जहां पर भी arrange करना चाहिए आप arrange कीजिए, resize कीजिए और camera set कीजिए सबसे पहले आप यह चाहते हैं कि यह project area है आपका इसमें यह image यहां पर हो मैंने इसे यहां पर camera set कर दिया और इसमें मैं कुछ text include करता हूँ I want to subscribe believe for you ओके और इस text को मैं यहां पर डाल देता हूँ इसे भी आप अपने हिसाप से resize कर सकते हैं और मैं इसका भी यहां पर camera set कर देता हूँ उसके बाद हम लोग चलते हैं इसकी property में और देखते हैं कि यह कैसे आएगा कैसे जाएगा कैसा effect होगा तो सबसे पहले अगर उपर मैं देखे तो यहां पर draw, move in and morph यहां पर draw का option select है मैं इसकी timing कुछ यहां पर कम कर देता हूँ मैं चाहता हूँ कि 3 second में यह draw हो जाए यह 2 second में यह draw हो जाए and यह मैंने select कर लिया और यहां से मैं hand select कर देता हूँ कि यह किस तरह draw होगा यहां से मैं कुछ basics hand जो है वो select कर लिया हूँ आप यहां से preview देख सकते हैं कि कि किस तरह के draw होगा और मैंने किधर से move हो, नीचे से, उसका ये set कर सकते हैं, इसकी भी आप animation timing set कर सकते हैं, मैं जाता हूँ कि ये तीन second के अंदर ये animate होकर के आ जाए, और यहां से भी मैं hand select कर लेता हूँ, मैं ये hand select कर लेता हूँ और यहां से मैंने press कर दिया, अब इसे मैं preview करके देखता हूँ, देखिए आप कैसा effect होगा पहले ये image है, उसके बाद ये है, तो आप अगर चाहते हैं कि ये पहले हो, तो जैसे देखिए इसको simply यहां से मैंने drag करके इससे पहले कर दिया, यहां से भी आप preview कर सकते हैं यह जो timing है, इसका 3 second काफी longer timing है, इस वैसे काफी slow आ रहा है, तो यह software काफी useful है, इसमें आप text include कर सकते हैं, chart include कर सकते हैं, music include कर सकते हैं, इसमें इनकी अपनी बहुत सारी music tunes available हैं, आप चाहें तो recording कर सकते हैं, आप import भी कर सकते हैं अपनी images, और इसकी सबसे खास बात यह है कि इसमें जो भी image है, वो SVG format में होता है, तो आप internet से भी SVG format में आप download कर सकते हैं, for example, जैसे कि मैं यहां से import करता हूँ, एक SVG image, and desktop पे मैंने रखा हुआ है, desktop, and यह देखे, SVG format में है यह, तो आप यहां से इसे set करते हैं, आप SVG format में आप इसे download कर सकते हैं, मैं इसका भी camera यहां से sit कर देता हूँ, and then इसकी properties में जाके मैं draw, and यह जो draw होगा, यह तीन second के अंदर draw होगा, और hand में select कर लेता हूँ, यहां से, actually यहां पर और भी बहुत सारे हैं, जैसे कि मैं इसमें जाता हूँ, तो यह देखे, यहां पर बहुत सारे pane, and you know, rubber इस तरह की options यहां पर available है, तो आप जो hand शाय है, वो यहां से select कर लेता है, मैं simply यहां से select करूँगा, and again मैंने ok press किया, और ok press किया, अब देखे कि मैंने sbg photo जो है, वो import की है, तो यह भी हमारा sketching property में आ जाएगा, मैं इसे play करता हूँ, तो यह था कि कैसे project create करते हैं, अगर आपको import करना हो, तो simply यहां से चाहिए, और publish, है न, publish आप YouTube पे कर सकते हैं, आप save नहीं कर सकते हैं इसे, और अगर आप direct YouTube पे upload करते हैं, तो यह जो icon है, यहां पे watermark है, वो इस कर रह जाएगा, यहां पर फिर से मैं आपको बताना चाह होगा, अगर आप इसका commercial use करना चाहते हैं, तो आपको paid या pro plan लेना होगा, तो चलिए अगर हम लोग pro की बात कर रहे हैं, तो इसकी भी हम लोग pricing देख लेते हैं, यह है video scribe का plan, अगर आप annually पे करते हैं, तो आपको $162 पे करने पढ़ेंगे, अभी actually offer चल रहा है, otherwise आपको $198 पे करने पढ़ेंगे annually, अगर आप इस plan को लेते हैं, तो आपको $13 per month पढ़ेगा, अगर आप monthly plan use करना चाहते हैं, तो $29 आपको pay करने पढ़ेंगे, pro version के लिए यह सारी options है, आप इसमें one time payment भी कर सकते हैं, आप शाहें तो एक बार में ही खरीद लें, lifetime के लिए, तो आ whiteboard animation की software है, उसमें सबसे जो सस्ता software है, वो यही है, तो यह था video subscribe के बारे में, इसका main function, sketching है, अगर आपको sketching पसंद है, तो आप इस software को choose कर सकते हैं, तो चलिए अब next website के ओर चलते हैं, जिससे हम animation create कर सकते हैं, number one पे है, go animate, तो चलिए इसकी website पे चलते हैं, और देखते हैं, कि इसे मैंने number one पे क्यों रखा है, तो simply आप अपने link पार में type कीज़े, go animate dot com, यह है go animate का website जहांपर आप animation create कर सकते हैं, यहां पर भी आपको पहली sign up करना होगा, आपको 15 days का trial यहां पे मिलेगा, मैं आपको सीधे interface के तरफ ले चलता हूँ, यह है video editing का interface, मेरी पास अभी यहां पे blank page है, मैं यहां पे कुछ characters डालता हूँ, सबसे खास बात इसकी यह है, कि आप यहां से जैसे एक कोई character यहां से choose करते हैं, फिर उसकी बहुत सारे character, उसकी बहुत सारे pose, बहुत सारे emotions available है, for example, मैं यहां पे इस character को select करता हूँ, यह मेरे timeline में आ गई, और मैं इसे चाहूँ तो यहां से resize कर सकता हूँ, अपने recording, मैंने यहां से resize किया, और अब देखिए, जैसे मैं इस पे click करता हूँ, तो बहुत सारे style है, तो आप यहां से choose कर सकते हैं, कि आपको किस तरह का चाहिए, यहां पर बहुत सारी category है, eat and drink, emotions, emotions में जैसे देखते हैं, इसमें कुछ animations होंगे, कुछ सिर्फ pictures होंगे, जैसे यह picture मैंने select किया, ओके, यह emotions हैं इसके, अब next हम लोग चल सके, enter and exit effect में, यह हमा पर प्रजेक्ट पर यह कैसे आएगा, और कैसे जाएगा, तो add inter motion, यहां पर enter मैंने select किया हुआ है, style आप यहां से choose कर सकते हैं, slide जो है, अभी यहां पर slide है, जैसे कि मैं इसे play करके देखता हूँ, preview अगर हम इसे करते हैं, तो यह देखिए, simply यह slide होकर कर आया, उपर से नीचे की तरफ, है न, इसमें हम कुछ अलग effect डालना चाहते हैं, तो यहां से आप choose कीजिए, किस तरह का effect आप डालना चाहते हैं, यहां पर आप उसको preview करके भी देख सकते हैं, यह कैसा effect होका, मैंने यह select किया, wipe, तो यह inter effect ह हो गया, उसी तरीके से अगर हमें exit effect डालना हो, तो यहां से add में click करूंगा, और यह हमारा exit effect हो गया, तो यहां पर भी हम वही रहने देते हैं, अब इसे अगर हम preview करके देखते हैं, यह देखिए, कुछ इस तरीके का effect आपको यहां पर देखेगा, इसमें आप और भी characters include कर सकते हैं, और भी बहुत सारी चीज़े हैं, props है, यहां पर available, text अगर आपको include करना हो, आप text include कर सकते हैं, है ना, simply double click करके, आप इसे edit कर सकते हैं, believe for you, इसमें भी आप उसी तरीके से आप enter and exit effect आप डाल सकते हैं, add, enter motion, यह कैसे आएगा, और कैसे जाएगा, किस तरफ से आएगा, कैसा effect होगा यहां से, अगर आपको extra page include करना हो, तो आप यहां से extra page include कर सकते हैं, यहां पर और भी बहुत सारे option हैं, आप यहां पर import कर सकते हैं, media अगर आपको import करना हो, तो आप simply drag करके यहां पर डाल सकते हैं, यहां पर कुछ templates already available हैं, उसके according आप editing करना चाहते हैं, तो आप वो कर सकते हैं, music आप include कर सकते हैं, इसमें यहां पर already बहुत सारे tracks दिये हुए हैं, आप शहें तो अपनी भी upload कर सकते हैं, तो इसमें ज आपको बहुत सारे style, बहुत सारे emotions आपको मिल जाएंगे, add movement और भी बहुत सारे option हैं यहां पर, तो अगर आपको finally आपका project प्रिव्यू करना हो, तो आप प्रिव्यू पर क्लिक किजी, यह भी जो trial version है, अगर आप इसे import करते हैं, तो आप watermark remove नहीं कर सकते हैं, इसके लोग मंतरी plan देखेंगे, यह देखें कुछ ऐसा effect है यहां पर, तो अगर आप professional type animation बनाना चाहते हैं, तो I think go animate आपके लिए best होका, अब हम लोग देखते हैं कि इसका plan कौन कौन सा है, तो इसका जो सबसे पहला plan है, go publish जो कि 39 dollar per month का plan है, उसके बाद go premium है, जिसका 79 dollar per month का plan ह and go team 159 dollar per month, और इसमें आप देख सकते हैं कि क्या-क्या extra features है, तो मैंने आपको तीन website के बारे में बताया, number one पे go animate, number two पे video scribe and number three पे power tune, अगर आपको इस catching पसंद है तो आपके लिए video scribe best software होगा, और वो काफी सस्ता भी है, तो आप खुद से decide कर सकते हैं कि आपके लिए कौन सा website best है, आप उसकी website पे visit कर सकते हैं, नीचे description में लिए दी गई है, तो ये था कि कैसे animation create करते हैं और उसके लिए कौन सा software या website use कर सकते हैं, और यहाँ पर मेरी एक request है कि आप लोग प्लीज ऐसे comment या ऐसे सवाल मत पूछना कि video scribe का, you know crack कहा मिलेगा, या फिर go animate का watermark कैसे remove करेंगे, इस तरह के questions या फिर free में कहां से मिलेंगे, इस तरह के questions प्लीज आप प्लीज मत पूछना क्योंकि मेरे पास इसके जवाब नहीं है, तो I think ये video आपके लिए helpful रहा होगा, अगर आप animation में interested हैं तो, अगर आपको ये video पसंद आया हो तो please like कीजे and share कीजे, ऐ ऐसे ही और भी updates के लिए आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते ही, subscribe करने से फैदा ये होगा, कि मैं जब भी कोई नई videos upload करूँगा, तो आपको उसकी notification आजाएगी, तो इस तरह के से आप मेरी कोई भी video miss नहीं कर सकते हैं, तो आपने अगर अभी तक subscribe नहीं किया है, तो आप पहले subscribe क कर लें, और अगर आपने already subscribe किया हुआ है, तो आपका बहुत बहुत शक्रिया, and finally, you know, thank you for watching.